नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप अपने रेट मी नोट 9 प्रो पर कॉल माइक प्रॉब्लेम फिक्स कैसे कर सकते यह दि दोस्तों आपको भी ठीक है आपक किस तरह का प्रोब्लेंज हो सकते ठीक है तो प्रोब्लेम की वज़द से हो सकते और कियसे करकAm इसको फिक्स कर सकते आजकि इस वीडियो पर मैं आपको इसके रिलेटेट में सॉलीशन बताने वाला हो वीडियो को शुरू से लेकर आन तक डेखे जो कुछ भी ऊसको तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यहाँ पर करना किया होगा अगर आपका कॉल माइक प्रॉब्लेम कर रहे हैं ठीक है तो उसके लिए दोस्तों य वज़ए से माit इश्य हो जातें ठीकाए वइस क्रेक हो जातें या फिर एक दूसरे के आवास सुना ही नहीं पातें तो ने頭 यह एपके घर पर ठीके दो फोन है तो आप अपने फोन से किसे दूसरे के फोन पर चेक करके देखें ठीक है तो अच्छे से आपका जो माईखे वो काम कर रहा है यानि कि नेटरो का इश्यू है जो भी एरिया में आप कॉल कर रहा है उस एरिया का नेटरो खराब हो सकते हैं तो उसके वज़े से यह प्रॉब्ल देखते हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो आपको करना किया है आपको डिवाइस एक बार रिश्टार्ट करके चेक करना होगा ठीक है कभी-कभी रिस्टार्ट से आपको मिल जाएगा उसके बाद जाएए फॉन सर्वेस पर और फॉर्स तॉप करके इसको ओके कीजिए ठीक है कई बर फॉन सेटिक्स में प्रॉल्लम होने के वज़सी इस तरह का इश्यू हो जाते हैं क्लियर देटा पर क्लिक करें क्लियर ओल डेटा करके ओकी कीजिए उसके बार आपको बेक करना है बेक करने के बाद यहां उपर में आपको कनेक्शन एंड शेरिंग में लगा उसमें जाए नीचे पर जाके रिसेट वाइफाई जो मोबाइल नेट्रोग आपको दिखाई दे उसमें क्लिक करना है रिसेट सेटिंग पर क्लिक करके फोन पास्वूट भर देना है और ओके करते हुए रिसेट कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों आप जो है डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कर लिजिए उसके बाद दोस्तों चेक कीजिए आपका माइक problem solve हो चुका होगा ठीक है इसके बाद problem solve हो जाता है तो ठीक है यदि आभी भी same problem आ रहा है तो दोस्तों जाए आपने phone के setting पर additional setting को open करें और call speaker I mean clear speaker का जो option है उसमें क्लिक कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो बटन डिखाई दरें clear speaker का उसको एक बार ओन कर दीजिए और आपना जो volume है उसको increase कीजिए ठीक है increase यानि आपको जो है volume बाराना एफोन का और इस button का on कर दीजिए इससे क्या होगा speaker में यदि कोई भी problems वगरा रहते हैं कोई भी dust वगरा की कच्र वगरा से कोई भी problem create होते हैं तो दोस्तों उसको fix कर देते क्योंकि दोस्तों यहाँ से loud voice निकलेगा 30 seconds के लिए तो उससे काम बन जाएगा ठीक है दो-3 बर आप कर सकते हैं दीन में तो इससे क्या होगा आपका speaker जोए वो clear रहेगा यहाँ पर ठीक है तो इस प्रकार से आपको यह solution कर लेना है उसके बाद दोस्तों चेक करें problem solve हो ठीक है यदि दुबारा से problem आ रहा है तो software को अपडेट करना होगा आपको उसके लिए setting और about phone पर जाके अपडेट पर क्लिक करना है software को अपडेट कर देना है software update करने के बाद दोस्तों चेक करें problem solve हो जाएगा ठीक है तो आपको यहाँ पर hardware का issue है आपको technician के पास जाना होगा phone के माइक को change करना होगा और उसके बाद ही दोस्तों आपको प्रॉब्लेम है वह solve होगा ठीक है तो आपको पूरा solution यहाँ पर step by step करना है ताकि आपको जो माइक का के चल एक को आपको शोस्तों टे zarी ना ही तेक्स वर आलते ना है betैơn के बार को से थे फितनले में को मात garlic को मात ऑनिय है फिरे तोस्तों आपको व्हां जाते देंकिश प्रॉणा है ठीक का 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 जाईंबरे यह कै का सूद।